धनु राशि वाले जातक आस्तीन का सांप निकल कर आएगा। स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। आने वाले दो दिन यानी कि 25 और 26 अगस्त, अगस्त महीने के ये दो दिन कैसे रहेंगे, ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल है, कैसे प्रभाव आपके ऊपर इनका पड़ेगा, दिनचर्या में क्या बदलाव आने वाला है आगे आने वाले समय में इन दो दिनों में, यही जानने वाले हैं इस वीडियो में हम लोग। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से, भाई बंधुओं से, दोस्तों से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसको दबाइए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं, जानते हैं कैसे रहेंगे ये दो दिन आपके जीवन के। दोस्तों इन दो दिनों में जो है कम रिस्क वाले काम पर आपको फोकस करना चाहिए। नीतिगत तरीके से अगर आप काम करेंगे तो अच्छा लाभ दिलाएगा। इन दो दिनों में कोई भी काम करने से पहले उसकी सही प्लानिंग अगर बना के आप काम करेंगे तो अवश्य वो आपको लाभ दिलाएगा। गुस्से में आकर किसी को बुरा भला ना बोलें। ऑफिस में कामकाज में खुद को आलस्य से दूर रखें और कामकाज में जो है सजगता बनाए रखें। दोस्तों ये दो दिन जो है एनजीओ या सेवा संस्थान से जुड़कर काम कर रहे हैं तो मदद मांगने के लिए कई लोग आ सकते हैं। कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोशिश करें कि पिता से आर्थिक मदद ना लेनी पड़े। अगर ऐसा करना पड़ रहा है तो कुछ समय रुकना ज़्यादा सही रहेगा। स्वास्थ्य में महामारी के प्रति सतर्क रहना होगा। परिवार में बहन के साथ तालमेल अच्छा रहेगा आपका। दोस्तों ये जो दो दिन हैं काम के लिए आपका प्रयास ही सफलता दिलाएगा। कार्यस्थल पर महिला सहकर्मियों का सम्मान करें, उन्हें किसी तरह की मदद की आवश्यकता हो तो आगे बढ़कर इन दो दिनों में उनकी मदद करनी चाहिए। आपको जो हो सके आप जितना मदद कर सकते हैं आपको मदद करना चाहिए उनकी, जो भी संभव हर संभव प्रयास करिए कि उनकी फुल सपोर्ट करें। दोस्तों फूल फूल या कॉस्मेटिक का कारोबार जो करते हैं उन लोगों के लिए मुनाफे का दिन है। कारोबार बढ़ाने के लिए दो दिन टीम वर्क के साथ काम करते हैं अगर तो लाभ दिलाएगा। दोस्तों कुछ प्लानिंग करने की आवश्यकता दिखाई दे रही है। सेहत में डेंगू, मलेरिया आदि के प्रति आपको सावधान रहने की सलाह दी जाती है। सजग रहें, दुर्घटना की आशंकाएं भी हैं, इसको लेकर भी सजग रहें। महिलाएं किचन में कामकाज को लेकर सतर्क रहें। दादा दादी नाना नानी का ध्यान रखें, उनकी ज़रूरतों की अनदेखी ना करें। दोस्तों ये जो दो दिन हैं दिखाई गई मानसिक मजबूती को आपको निकट भविष्य में अच्छा लाभ होगा। दूसरों की जो है चिक, चिकनी चुपड़ी बातों में इन दो दिनों में आने से बचें। काम को पूरा करने के लिए अड़ंगा लग सकता है तो कुछ समय के लिए रुक जाइए। नौकरी पेशा लोगों के लिए मेहनत का परिणाम मिलने में थोड़ा विलंब हो सकता है। दवा या सर्जिकल आइटम या फूड बेवरेजेस का काम करने वाले व्यापारियों के लिए दिन अच्छा रहेगा। विद्यार्थी समय का पूरा सदुपयोग करें। लीवर आदि की परेशानी पर डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। जीवन साथी का वजन जो है आदि अधिक है तो उन्हें कम करने की सलाह दीजिए। दोस्तों ये दो दिन है गणेश जी की आराधना से ये जो दो दिन की शुरुआत करिए, अच्छा लाभ दिलाएंगे। ऐसा करने से मन शांत रहेगा और किसी बड़े काम के लिए लोन लेने की सोच रहे हैं तो अच्छे से उसमें लाभ मिलेगा। दोस्तों ये दो दिन ऑफिस में आपके काम में काम से जो लोग हैं संतुष्ट रहेंगे। साझेदारी में चल रहा काम फायदेमंद रहेगा। कारोबारियों को जल्द बड़ी डील मिल सकती है। युवाओं के लिए पिता को दिया गया आश्वासन पूरा करने का समय आ गया है। स्वास्थ्य संबंधित पिछली परेशानियों का समाधान मिलेगा, लेकिन रक्तचाप के रोगियों को सावधान रहना होगा। कोई भारी सामान ना उठाएं, कमर में दिक्कत हो सकती है। पुराने मित्र एवं रिश्तेदारों से सतर्क रहें, सावधान रहें। दोस्तों ये दो दिन भविष्य में जिम्मेदारियों को लेकर खुद को मानसिक तौर पर मजबूत रखें। स्वभाव में चंचलपन जो है लाना चाहिए आपको, थोड़ा सा उसमें बदलाव करना चाहिए स्वभाव में, क्योंकि वर्तमान में उच्च अधिकारियों के बीच छवि बेहतर बनानी है आपको। व्यापार कर रहे हैं कुछ लोगों को छोटी मोटी जरूरी यात्राएं इन दो दिनों में करनी पड़ सकती हैं, जिससे आर्थिक लाभ के साथ कॉन्ट्रैक्ट भी भरपूर बढ़ेगा। विद्यार्थी परीक्षाओं के लिए रिवीजन में समय और बढ़ाएं। सर्दी, खांसी और सांस लेने में तकलीफ परेशान कर सकती है। संयुक्त परिवार में रह रहे हैं तो ये दो दिन सदस्यों से संबंध खराब हो सकते हैं। दोस्तों ये दो दिन पूरा समर्पण और संयमित व्यवहार ही पहचान के बल पर सम्मान मिलेगा। कार्यस्थल पर काम को समय पर पूरा करने की आदत बनाइए। नए प्रोफेशनल जीवन के लिए उपयोगी रहेगा। नया प्रोफेशन आपके लिए अच्छा रहेगा। कोई मदद मदद माफ कीजिएगा, कोई मदद मांगे आपसे तो उसे मना मत करिए। दोस्तों इन दो दिनों में कामकाज के दौरान अधीनस्थों पर बहुत बोझ ना बढ़ाइए, गुणवत्ता खराब होगी। दूध के कारोबारियों को गुणवत्ता बनाए रखनी होगी। युवाओं को कठिन विषयों को सुलझाने में सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए लाभप्रद रहेगा समय। सेहत को लेकर पीठ और हड्डियों में दर्द परेशान कर सकता है। डॉक्टर की सलाह पर जरूरी दवाएं एवं सावधानियां लागू करें। घर में बदलाव की संभावनाएं हैं, नया मकान खरीद सकते हैं आप। दोस्तों ये दो दिन आपको पूर्व में सोचे गए सभी कामों को पूरा करने के लिए सभी काम योजना बनाने की आवश्यकता है। लंबे समय से अटके कामों में कामों से मतलब पूरे हो पाने में संभव है। नौकरी से जुड़े लोगों का काम जो है मन मुताबिक नहीं चल रहा है तो धैर्य रखें। व्यापार में जिन लोगों का सरकार से संबंधित कोई काम अटका है, नहीं हो पा रहा था, तो उसे इन दो दिनों में लाभ मिलते दिखाई दे रहे हैं। युवाओं के लिए भी दिन कुछ खास सफलता देने वाला नहीं रहेगा, मतलब कुछ खास बदलाव युवाओं को भी इन दो दिनों में नहीं होने वाला है, इसलिए सावधान रहिए। युवा भी मतलब सतर्क रहिए, कोई भी कुछ खास बदलाव नहीं होगा, लेकिन अपना फोकस बनाए रखिए, काम को मत छोड़िए। सांस की समस्या अगर है तो परेशान कर सकता है इन दो दिनों में। परिवार वालों के साथ लंबी दूरी की यात्रा का प्लान आप इन दो दिनों में बना सकते हैं। दोस्तों ये दो दिन धर्म कर्म का तालमेल बनाए रखना होगा। तो वही दूसरी ओर मन अध्यात्म से जुड़ जुड़े रहे तो धार्मिक किताब पढ़ना अति लाभकारी रहेगा। कार्यस्थल पर जो है सराहना सम्मान पा सकते हैं और परिवार भी परिवार में भी खास बना रहेगा। सेल्स और मार्केटिंग से जुड़े लोगों के लिए ये दो दिन जो है बहुत शुभ है। खुदरा कारोबारियों को थोड़ा कम लाभ होगा, मगर हताश ना हो। हेल्थ को लेकर स्थितियां थोड़ी चिंताजनक रह सकती हैं। डॉक्टर और अस्पताल का चक्कर काटने पड़ सकते हैं। परिवार और रिश्तेदारों में पुराने विवादों को दूर करने का अवसर मिलेगा। थोक जो है थोड़ा विनम्रता से पेश आइए। अगर व्यापारी हैं आप तो स्थितियां विवादित ना हो, कोशिश करें कि बातों से ही सुलझा लें, मतलब विवाद ना बढ़ने दें तो ज़्यादा अच्छा है। मतलब अगर बातों से ही बात सुलझ जाता है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दो दिन आपके सभी लंबित काम पूरे होने से मन प्रसन्न रहेगा। भोजन, नींद आदि भी अनियमित ना होने दें, इसको नियमित रखें। कम मतलब इसमें कम कमी नहीं करनी है। तनाव और भागदौड़ की जो है ज़िंदगी सेहत के लिए ठीक नहीं है। आजीविका के क्षेत्र में भी सुखद समाचार आपको सुनने को मिलेगा। कारोबार में मनचाही सफलता मिलेगी। नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो दिन बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य को लेकर कहीं कोई चोट या इन्फेक्शन है तो उसे सूजन या दर्द उभर सकता है। ये दो दिन बच्चों के साथ बच्चे बनकर समय बिताइए। बच्चों के साथ आपको जो है बढ़ोतरी का योग है। घर में बड़ों का सानिध्य और मार्गदर्शन मिलेगा। दोस्तों ये दो दिन जो है मन जो है आलस और विलासिता की ओर बढ़ सकता है, इसलिए उधर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। मन थोड़ा भटकेगा, इधर उधर भटकेगा, मन को कंट्रोल रखिए। तो वही दूसरी ओर जो है बॉस हैं और उच्च अधिकारियों से जो है विश्वास पात्र बनने का मौका भी इन दो दिनों में आपको मिलने वाला है। प्रॉपर्टी संबंधित व्यापार करने वाले ग्राहकों के साथ जो है छोटी-छोटी बातों को लेकर कहा सुनी हो सकती है, इससे बच कर रखें, बचे रहें। युवाओं और विद्यार्थियों के लिए दो दिन सामान्य रहेगा। बच्चे टीवी या लैपटॉप या मोबाइल ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो उन्हें बच कर रहना चाहिए। इन दो दिनों में कम प्रयोग करना चाहिए।
स्वास्थ्य संबंधित उनको दिक्कतें परेशान कर सकती है। अभी भी महामारी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए उसके प्रति भी थोड़ा सा सचेत रहें, सावधान रहना चाहिए। दोस्तों, ये दो दिन बिना मांगे किसी को सुझाव ना ही दे तो बेहतर है। नौकरी या घर में किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा के दौरान खुद को संयमित रखें। घर के बड़ों के बीच खा जो है साख गिर सकती है आपकी। पुराने निवेश जो है अच्छा आपको लाभ दिलाएंगे, पुराने पुराने निवेशों से लाभ हो सकता है, इसलिए तैयार रहिए, आपको अच्छा खासा लाभ होने वाला है आने वाले समय में। इन दो दिनों में ऑफिशियल कामकाज के दौरान क्रोध पर नियंत्रण की आदत डाला लें। सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं युवाओं को अभी और मेहनत करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य को लेकर कान से संबंधित परेशानियां बढ़ सकती हैं, परेशान कर सकती हैं। दोस्तों, घर में दूर रह रहे परिजनों के आने से खुशी मिलेगी। दो दिन सामाजिक गतिविधियों में सक्रिय लोगों के लिए लाभकारी है। कामकाज के प्रति निष्ठा और प्रतिष्ठा बनाने का समय है। ऑफिस में अनावश्यक रूप से अगर कोई परेशानी परेशान कर रहा है तो उसे आप अपनी योग्यता से परास्त करने की मतलब सक्षम होंगे, योग्यता से आप उसे आसानी से परास्त कर सकते हैं। अभी आर्थिक नुकसान के आसार भी कुछ लोगों के हैं, बन रहे हैं, इसलिए उनको भी सतर्क रहना चाहिए। हेल्थ को लेकर नेत्र रोग उभर सकता है। तो दोस्तों, ये था आने वाले दो दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे, इन दो दिनों के दैनिक राशिफल के बारे में इस वीडियो में हम लोगों ने जाना। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसको दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा। चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ।